कर्नाटक चुनाव को लेकर अभी भी लगातार खबरें आनी जारी है। सबसे बड़ा सवाल है कि कर्नाटक चुनाव में तमाम टेलीविज़न चैनल ने जाति के हिसाब से, कैटेगरी के हिसाब से बताया कि एससी ने किसको वोट दिया, एसटी ने किसको दिया, कुर्मा ने किसको दिया, लिंगायत ने किसको दिया, बोका लिंगा ने किसको दिया। लेकिन ये नहीं बता रहा है कि जो जनरल कैटेगरी में खासकर जो ब्राह्मण समाज के लोग हैं, सवर्ण समाज के लोग हैं, उन्होंने किसको वोट दिया। खुद बीजेपी के तमाम जानकार कह रहे हैं कि बीजेपी का वोट परसेंटेज घटा नहीं है, लगभग बराबर है। जेडीएस का जो वोटर था, मतलब मुस्लिम्स वोटर, और जो जेडीएस ओबीसी की पार्टी है, किसानों की पार्टी है, तो जो किसान वोटर हैं वो जो हैं वो कांग्रेस में शिफ्ट हुए हैं। इसका मतलब है कि कांग्रेस की इस जीत में एससी, एसटी, ओबीसी और किसान जातियों और सबसे ज़्यादा मुस्लिम कम्युनिटी का योगदान है। लेकिन कोई भी मीडिया इस तरह से आपको नहीं बताएगा, वो सिर्फ ये बताएगा कि किसने किसको वोट दिया। तो ये तो तय है कि बीजेपी के साथ इसका मतलब है कि सवर्ण समाज का वोट और ओबीसी का जो हिंदू जो धर्म के नाम पर वोट कर रहे हैं वो वोटर अभी उनके साथ इंटैक्ट बने हुए हैं। लेकिन जो विरोध का वोट है, अब मान लीजिए कि उनचास, अड़तालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट बीजेपी को वोट मिल रहा है, लेकिन जो इधर इस तरह विरोधी का जो 50-55% वोट है या 50%, इक्यावन, बावन परसेंट वोट है, क्योंकि अब तक 48%, 45% ही वोट आता है किसी को, इसका मतलब जो विपक्ष का वोट है वो लगातार कंसोलिडेट हो रहा है, एकजुट हो रहा है। तो अभी भी जो सवर्ण समाज का वोट है और जो धर्म के नाम पर वोट कर रहे हैं, जो ज़्यादातर जिसमें एससी, एसटी, ओबीसी हिंदू हैं, जो बीजेपी के साथ हैं वो हैं, लेकिन जो जो विरोधी वोट है वो कंसोलिडेट हो रहा है, एकजुट हो रहा है। यही कोशिश नीतीश कुमार कर रहे हैं कि कहीं भी मुकाबला जो है वो आमने सामने का हो। यही बात सत्यपाल मलिक ने कही है। यही कोशिश जो है वो शरद पवार कर रहे हैं कि जो विपक्षी वोट है उसको बंटने न दिया जाए, और विपक्ष की यही रणनीति है 2024 के लिए। ममता बनर्जी ने कहा है कि ये इनकी शुरुआत हो गई है, अब 100 सीटें भी इनकी नहीं आएंगी 2024 के चुनाव में। अखिलेश यादव ने भी कहा है कि बीजेपी का अब पतन जो है वो शुरू हो चुका है। तो वो तमाम बड़ी खबर सोचिए, ये है कर्नाटक के डीजीपी प्रवीण सूद, जिनको अब सीबीआई के नए डायरेक्टर बनाया गया है। इनका 2 साल का कार्यकाल होगा। तो वहाँ के डीजीपी को सीबीआई में डायरेक्टर बना दिया गया, जो ये बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो सोशल मीडिया पर है। ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। योगी जी कहाँ गए तस्वीरों में से, ममता त्रिपाठी ने पूछा है। उत्तर प्रदेश नगर निकाय चुनाव में बीजेपी ने शानदार प्रदर्शन किया है, लेकिन उसमें से योगी जी की ये तस्वीर गायब है, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी और योगी जी जो हैं जो बधाई दे रहे हैं। वहीं आज कुछ और बड़ी खबरें हैं जो मैं चाहता हूं कि आपको बताऊं।
बीएसपी और सपा के लिए उतना खराब भी नहीं रहा है प्रदर्शन। सपा मेयर चुनाव कभी नहीं जीती जब सरकार थी तब भी, लेकिन गांव के चुनाव में वो अच्छा प्रदर्शन करती रही है। नगर पालिका चुनाव में पहले 45 थे, अब बासठ हो गए हैं। बसपा के नगर पंचायत 45 थे, अब इक्यावन हो गए हैं। तो इस लिहाज से देखें तो 2017, 2016 तो ये इन तमाम चुनाव के मुकाबले सपा और बसपा ने अच्छा ही प्रदर्शन किया है, जो कोई टीवी अखबार आपको नहीं बताएगा इस तरह के विश्लेषण करके। आईसीएसई बोर्ड का परीक्षा का रिजल्ट जारी जारी कर दिया गया। लखनऊ के मोहम्मद आर्यन तारिक ने बारहवीं कक्षा में ऑल इंडिया टॉप किया है, निन्यानवे दशमलव सात पाँच उन्होंने अंक किया है। जब परिस्थितियां आपके अनुकूल न हो तो आप ज़्यादा मेहनत करते हैं, ये साबित किया है। और लगातार मुस्लिम समाज के लोगों को लग रहा है कि पढ़ाई लिखाई उनके लिए मजबूत एक रास्ता है जिस पर उनको चलना पड़ेगा। और सोशल मीडिया पर ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो वायरल है आज की। कर्नाटक को लेकर विवाद शुरू हो गया है। चुनाव जीतने के साथ ही बीजेपी IT cell के प्रमुख है मालवीय, उन्होंने एक वीडियो शेयर किया कि किस तरह से वहां पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं। इस पर एक कंप्लेन भी दर्ज हुआ है, एफएसएल की टीम जांच भी कर रही है, जिस तरह की ऑल्ट न्यूज के जो फाउंडर हैं उन्होंने बताया है। लेकिन ये जो तस्वीरें दिखाई जा रही है जिसको लेकर कहा जा रहा है, उसमें सारे धार्मिक झंडे हैं, जिसमें जय भीम का भी झंडा है, हिंदू समाज का भी झंडा है, मुस्लिम समाज का भी धार्मिक झंडा है। तो ये पाकिस्तानी झंडा इसमें कोई नहीं है। और इसको जुबैर ने जो ऑल्ट न्यूज़ के संपादक, उन्होंने बहुत क्लियर कर दिया है। ये सेफ्रन फ्लैग, ये ग्रीन फ्लैग ऑफ इस्लाम, ये Congress flag and blue flag representing the Dalit were put up in Karnataka. तो ये तमाम झंडे हैं जो सभी कम्युनिटी के हैं, उसको दिखाया गया है। अभिषेक उपाध्याय जो कि ब्राह्मण समाज के पत्रकार हैं, उन्होंने ट्वीट किया है, फ्री की रेबरी चुनाव जीतने का सबसे बड़ा आसान मंत्र होता जा रहा है। यहाँ फ्री की रेबरी एक रोज इस देश में श्रीलंका भी बना सकती है। अगर चुनाव आयोग, संसद या फिर सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक नहीं लगाई तो फिर देश का भगवान ही मालिक है। मतलब अभिषेक उपाध्याय को जनता को मिलने वाले जो जो सुविधाएं हैं उनसे दिक्कत है, तब तो 80 करोड़ लोगों को 5 किलो राशन मिल रहा है, उससे भी दिक्कत होनी चाहिए। तो बहुत सारे पत्रकारों में भी मायूसी छाई हुई है चुनाव हारने के बाद। उनका क्या नफ़ा नुकसान है वो नहीं पता। आपको क्या लगता है, ये जाति का कनेक्शन है या धर्म का कनेक्शन है या दोनों है? कर्नाटक में बसपा के प्रदेश अध्यक्ष के मूर्ति को बरूना विधानसभा सीट पर दस सौ अठहत्तर वोट मिले हैं। इस सीट पर जीतने वाले प्रत्याशी को एक लाख उन्नीस हजार वोट मिले हैं। ये भी सोशल मीडिया पर वायरल खबर है। और कुश अंबेडकर ने एक जानकारी शेयर की है जो आज सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल है। कर्नाटक में मल्लिकार्जुन खड़गे को मुख्यमंत्री क्यों नहीं बनाया जा सकता है? प्रदेश उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद कई चुनाव जीता है कांग्रेस ने, हिमाचल जीता है, कर्नाटक जीता है। खड़गे साहब कर्नाटक से भी आते हैं, तो बहुजन समाज के जो लोग हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि उनको भी मुख्यमंत्री बनने का दावेदार बताया जाए।
व्हील चेयर पर चलने वाला ईएसपी के बैनर तले चुनाव लड़ प्रत्याशी शाहरुख अब्बासी ने भारी मतों से जीत दर्ज की है। इनके हौसले और जज्बे को देख मैं खुद इनके जिला हाथरस के कार वार्ड नंबर 20 पहुंचा, इनका इंटरव्यू लिया और जाना कहां से आई इतनी हिम्मत। शाहरुख खान अम्बेडकरवादी हैं। तो ऐसे ही सोशल मीडिया पर एक से एक नई कहानी है जो मैं आपको बता रहा हूं। दिल्ली में तेरह तारीख को जब नतीजे आ रहे थे तो एक गोल में सम्मेलन हो रहा था। अशोक भारती ने क्या अपने देश की राजधानी में अपने समाज में बदलाव, उन्नति और विकास के लिए दलित समाज के बुद्धिजीवियों, कार्यकर्ताओं और अधिकारियों और नेताओं के पूरे दिन शालीनता से बैठकर चर्चा करते देखा है। नैकडोर दलित गोलमेज सम्मेलन के जरिए संभव कर दिखाया। मिलकर चलेंगे, मसले हल करेंगे। उन्होंने एक जानकारी दी है, ये बड़ा पुख्ता जानकारी है जो मैं आपको सोशल मीडिया पर दिखा रहा हूँ। दिल्ली में आयोजित दलित गोलमेज सम्मेलन में सबसे पहले समाज की ताकत प्रमाणित करने वाले आंकड़े पेश किए। सवा लाख दलित प्रोफेसर, साठ लाख उच्च शिक्षा में दलित विद्यार्थी, बैंकों बीमा कंपनियों में पचासी हजार अधिकारी, छः लाख पंचायत प्रतिनिधि। इसके बावजूद हमारे साथ भेदभाव, अन्याय और जलन क्यों है? तो ये तमाम फैक्ट जो हैं वो अशोक भारती ने रखे हैं गोलमेज सम्मेलन में, जिसका सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। क्रांति कुमार ने एक ट्वीट किया है आनंद मोहन को लेकर। बिहार में दो खबरें चल रही है। क्रांति, एक तो आनंद मोहन उन्नीस सौ नब्बे में जनता दल को तोड़कर चंद्रशेखर पीएम बनते हैं। आनंद मोहन भी जनता दल छोड़कर चंद्रशेखर के पीछे चल देते हैं। इस तरह आनंद मोहन बिहार में राजपूतों के अलावा ब्राह्मणों के भी नेता बन जाते हैं। इन पर भूमिगत मिलिशिया चलाने का आरोप है जो ओबीसी आरक्षण समर्थकों को टारगेट करता था। आनंद मोहन फिर से चर्चा में है, जिस तरह से नीतीश कुमार ने उनका जो सज़ा है उसको उसके रूल को बदल दिया और वो रिहा हो गए हैं। रोली तिवारी मिश्रा ने अखिलेश यादव को टैग करके कहा है, अब मेरे शहर आगरा में सौ वार्ड हैं जहां आपकी सपा के सिर्फ सौ में तीन पार्षद जीते, यानी तीन परसेंट। पास होने के लिए भी तीन तैंतीस परसेंट नंबर लाते हैं, बाकी मेयर में तो शर्मनाक हार हुई है। मेरे वार्ड नंबर बासठ से मेरे निर्दलीय ब्राह्मण भाई जीते हैं, सोचा बता दूं आपको। तो सोचिए, रोली तिवारी मिश्रा बीजेपी की भी सगी नहीं है, उन्होंने जाति देखकर वोट दिया, पार्टी देखकर नहीं। बीजेपी के कैंडिडेट को ही वोट नहीं दिया। वो खुद कह रही हैं कि मेरे वार्ड में बासठ नंबर से निर्दलीय ब्राह्मण जीते हैं, ये ट्वीट है उनका। मतलब उन्होंने ब्राह्मण समाज को ही वोट दिया है। तो इस तरह से जाति उनकी प्राथमिकता में सबसे ऊपर है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। जो सोशल मीडिया पर ये तमाम खबरें जो हैं वो वायरल है और इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। दिलीप मंडल ने एक ट्वीट पोस्ट किया है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कर्नाटक में परशुराम चलाने की ज़रूरत क्या है, ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कर्नाटक के अस्मिता को को लेकर एक सवाल उठाया है। कर्नाटक के उन तमाम महापुरुषों का उन्होंने नाम, भारत में मिलजुल कर ही चल पाएगा, थोपा थोपी नहीं चल पाएगी। बड़ा देश है, ये समझना होगा। आज तक किसी की सांस्कृतिक दादागिरी नहीं चल पाएगी, आगे भी मिलकर ही चलना पड़ेगा।
तो सोशल मीडिया पर कुछ और ट्वीट्स जो उनके जो सबसे ज़्यादा वायरल हैं वो ये ट्वीट्स हैं। उन्होंने कुछ महापुरुषों के नाम गिनाए हैं कर्नाटक में। बीजेपी ने महाराजा बलि, बसवन्ना, कृष्णदेवराय, कैपेगौड़, चित्तूर की रानी चेन्नम्मा, भारत में पहली बार आरक्षण लागू करने वाले मैसूर नरेश नलवाड़ी वाडियार, अंग्रेजों के खिलाफ हैदर और टीपू की धरती पर हिंदी, अमूल, परशुराम और बामन को थोपने की कोशिश की। यह सांस्कृतिक संवाद और राष्ट्रीय एकता की भावना के खिलाफ है, कर्नाटक वालों ने पटक दिया है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने एक बड़ा खुलासा किया है, वो भी खबर बताऊंगा आपको सबसे अंत में। यूपी चुनाव, कर्नाटक के नतीजों का राष्ट्रीय राजनीति पर जीरो असर होगा, पूछिए कैसे। इसके बाद भी प्रधानमंत्री नौ साल में पहली बार प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे, अदानी मामले में सवालों के जवाब नहीं देंगे, अदानी मामले में जेपीसी की मांग हाँ पर हाँ नहीं करेंगे, कृषि कानूनों को रद्द करते समय के वादों को पूरा नहीं करेंगे, बेरोजगारी महंगाई पर बात नहीं करेंगे, जनता नब्बे पंचानवे रुपये पेट्रोल खरीदती रहेगी, एंटी मुस्लिम मुद्दा जारी रहेगा, गोदी मीडिया भांड बना रहेगा। तो रवीश ने ये तीखा हमला किया है। और अब बात बीएसपी सुप्रीमो मायावती की, उन्होंने दो बैक टू बैक ट्वीट किए हैं कि किस तीन बैक टू बैक उन्होंने ट्वीट किए हैं। यूपी निकाय चुनाव में भाजपा के साम दाम दंड भेद आदि अनेक हथकंडों के इस्तेमाल के साथ ही इनके द्वारा सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग से बीएसपी चुप होकर बैठने वाली नहीं है, बल्कि वक्त आने पर इसका जवाब बीजेपी को मिलेगा। साथ ही तमाम विपरीत हालात का सामना करते हुए बीएसपी पर भरोसा करके पार्टी उम्मीदवारों को वोट देने के लिए लोगों का तहे दिल से आभार एवं शुक्रिया। अगर यह चुनाव भी फ्री एंड फेयर होता तो नतीजे की तस्वीरें कुछ और होती। बैलेट पेपर से चुनाव होने पर बीएसपी मेयर चुनाव भी जरूर जीतते हैं। वैसे चाहे भाजपा हो या सपा, दोनों ही पार्टियां सत्ता का दुरुपयोग करके ऐसे ही चुनाव जीतने में एक दूसरे के से कम नहीं है, जिस कारण सत्ताधारी पार्टी ही धांधली में अधिकतर सीटें जीत जाती हैं और इस बार भी इस चुनाव में ऐसा ही हुआ है, अति चिंतनीय है। तो ईवीएम को लेकर मायावती का हमला लगातार जारी है। और ये देखिए जो सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा लोग जो नुक्ताचीनी कर रहे हैं, आज तक का एक पोस्ट है, there are no Brahmin voters in Karnataka. सवाल है कि S T, S C, Kuruba, Muslim, Vokkaliga, OBC, Lingayat, सबका स्टैटिस्टिक्स दिया गया है। सवाल है कि ब्राह्मण समाज ने किसको वोट दिया, ये बात कौन बताएगा। और एक ये सोशल मीडिया पर वीडियो बहुत वायरल हो रहा है, आज़ाद समाज पार्टी हाथरस वार्ड नंबर बीस से भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आज़ाद जी ने एक दिव्यांग भाई को टिकट देकर उनका मनोबल बढ़ाया और वो जीत गए हैं। तो ये भी सोशल मीडिया पर खबरें वायरल हो रही है। तो ये धीरेन्द्र शास्त्री जो है बिहार में हैं, उनको लेकर लगातार खबरें चल रही हैं कि किस तरह से धीरेन्द्र शास्त्री को लोग जो हैं वो मिल रहे हैं, लेकिन वहीं आरजेडी के लोग जो हैं वो आलोचना कर रहे हैं। बीजेपी के नेता आरती भी उतार रहे हैं। तो क्या धीरेन्द्र शास्त्री बड़ा मुद्दा होंगे? कभी इस ट्वीट के माध्यम से हिंदुओं को यह संदेश देने की कोशिश करें कि हिंदुओं देखो, मुसलमान एकजुट होकर कांग्रेस की तरफ जा रहे हैं, अब तुम भी एकजुट हो जाओ, पश्चिम बंगाल में तुमने होते देखा है, इसलिए सोच लो। तो ये Vokkaliga, tribal, Kuruba, OBC, Muslim, Dalit, Lingayat, where is Cong around तो ये तमाम राहुल कंवल जो है वो लगातार जातीय विश्लेषण कर रहे हैं। लोग उनकी जाति का वोट पूछ रहे हैं कि आपकी जाति ने वोट कहाँ दिया है, वो भी ज़रूर बताइए। एक और खबर जो सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल है, ये कैंडिडेट हैं जो ये वही आदर्श हैं जो बीएसपी नेताओं के आगे अपने आप को तेल डालकर जलाने को मजबूर था, पर उन नेताओं को शर्म नहीं आई और फिर भी टिकट नहीं दी, पैसा भी लिया। मैंने जब इस भाई की आवाज़ उठाई तो मुझे लोग गाली देने लगे। आज मेरा दोस्त आदर्श निर्दलीय जीता है, अगर बीएसपी टिकट देती तो और अच्छा होता। विका विशाल कुमार ऑफिशियल ने इसे ट्वीट किया है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। ये बीएसपी से टिकट न मिलने से काफ़ी नाराज़ हुए थे और अब वो निर्दलीय भी चुनाव जीत गए हैं। और ये वो तस्वीरें हैं जिसको लेकर कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के झंडे लहराए गए, जबकि वो तब सभी धर्मों के प्रतीक के झंडे लहराए गए थे। और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे की जांच चल रही है, अभी तक उसकी पुष्टि नहीं हुई है। कर्नाटक विधानसभा परिणाम, कुल सदस्य 224, एसटी आरक्षित सीट 15, बीजेपी 0, कांग्रेस 14, जेडीएस 1। मतलब ट्राइबल सीटें सारी जो हैं, जो रिजर्व ट्राइबल सीट हैं, वो चौ पंद्रह में से चौदह बीजे कांग्रेस के पाले में गया है और एक सीट पर जेडीएस ने जीत दर्ज की है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। और हर मोदी जी दिन रात दलित पिछड़ों के लिए काम करते हैं, उनके लिए आवाज़ उठाते हैं। सोचिए, ये अनुभव मिश्रा है, वो कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जितना दलित पिछड़ा करेंगे उतना चुनाव हारेंगे। मतलब वो सिर्फ ब्राह्मण समाज की भागीदारी को कहते हैं कि वो तय किया जाए। तो ये बीजेपी को सोचना है। ऐसे तमाम ब्राह्मण समाज के जो युवा हैं सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं कि बीजेपी इसलिए हारी है क्योंकि वो एससी एसटी ओबीसी आरक्षण, कई लोग तो ये कह रहे हैं कि एससी एसटी एक्ट हटाओ, ये मैंने वीडियो में सुना है, लोग लिख रहे हैं, ट्विटर पर लिख रहे हैं। देखिए प्रतिमा पांडे हैं, ऐसे लोग ने भी ये साफ साफ इन लोगों ने लिखा है कि बीजेपी इसलिए चुनाव हार रही है एससी एसटी आरक्षण। प्रतिमा पांडे का कहना है कि एससी एसटी आरक्षण जब तक नहीं हटेगा तब तक बीजेपी नहीं जीतेगी। तो सवाल है कि एससी एसटी ओबीसी का जब आरक्षण ही खत्म हो जाएगा तो बीजेपी को कौन सा हिंदू वोट करेगा? सवर्ण हिंदू की संख्या मैक्सिमम पंद्रह परसेंट है। आरक्षण एवं एससी एसटी काला कानून है, कृष्ण कुमार चौधरी। तो कर्नाटक में कांग्रेस के जीत और बीजेपी की हार के पीछे जो बीजेपी के सवर्ण समर्थक हैं उनको लगता है कि एससी एसटी ओबीसी ने उनको वोट नहीं दिया, इसलिए उनका आरक्षण छीन लेना चाहिए। तो ये मैं लगातार बता रहा हूँ और सोशल मीडिया पर जो खबरें वायरल हैं, हिंदुओं के भगवान का यूज वोट पाने और गौव्ट योजना में केवल S C S T O B C अल्पसंख्यकों को के लिए किया जाता है। तो ये भी लोग लिख रहे हैं कि अब ज़्यादा दिन जो है बीजेपी को, तो तमाम तरह से एक हार ने बीजेपी पर बहस शुरू कर दी है कि कौन वोट दे रहा है, कौन वोट नहीं दे रहा है। ये तमाम बहस शुरू हो गई है, सोशल मीडिया पर वायरल है जो मैं आपको बता रहा था। इसलिए मैं कहता हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। और श्रद्धा पटेल ने कल ट्वीट किया था कि गुलशन यादव, सीमा यादव, गुलशन यादव को चेयरमैन बनाने पर हार्दिक शुभकामनाएं, जबकि वो चुनाव हार गई है। तो ये आज की कुछ बड़ी खबरें थी जो सोशल मीडिया पर वायरल है। लोग पूछ रहे हैं कि सबका वोट किधर गया, ये तो टीवी बता रहा है, सवर्णों का वोट कहाँ गया ये कोई नहीं बता रहा है। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।